Hello everyone, good morning and welcome to blossoms of happiness. और मैं हूं madhusmita. सो फ्रेंड्स, आज मैं सुबह सुबह अपना जो ब्लॉग है वो स्टार्ट कर रही हूं। आज मैं आपके साथ मेरा breakfast routine, house cleaning routine और साथ ही साथ मैं घर में किस तरह से मॉर्निंग टाइम स्पेंड करती हूँ वो आपके साथ शेयर करूँगी। और आज का जो दिन है वो है फ्राइडे, और फ्राइडे अभी सुबह का 8:30 हो रही है। तो आप लोग देख सकते हैं बाहर अच्छी तरह से धूप आ चुकी है। ये जो मेरे छोटे छोटे प्यारे प्यारे फ्रेंड है, आप लोग इसको बच्चे भी बोल सकते हो क्योंकि ये पौधों के साथ मेरा अटैचमेंट बहुत ज़्यादा ही है। तो अभी सुबह का 8:30 हो रही है और मैं काफ़ी जल्दी उठ गई थी। आज 6 o'clock बजे उठ गई थी, बट मैं कुछ भी काम नहीं कर रही थी घर का, सिर्फ मेरा youtube का काम बहुत सारा था। यहाँ पे सोफे के ऊपर मैंने रखा है लैपटॉप और नोटबुक, ये सब रखा है क्योंकि मैं वीडियो को एडिट करने में थोड़ा बहुत बिजी थी। इस टाइम पे एंजल्स होती है तो इसकी वजह से मैं सारा जो youtube का काम है उस टाइम पर कर लेती हूँ। आज हस्बैंड घर पे ही बैठ के काम कर रहे हैं तो इतना ज़्यादा कुछ काम का टेंशन नहीं था। तो अभी ये मेरा क्लीनिंग स्टार्ट होता है और सबसे पहले मैं क्लीनिंग स्टार्ट होता है मेरा लिविंग एरिया से, क्योंकि ऑलरेडी मैं रात किचन को क्लीन करके सोती हूँ तो इसकी वजह से किचन का क्लीनिंग रूटीन कुछ भी नहीं होता है, सिर्फ मैं मुझे लिविंग रूम को क्लीनिंग करना होता है। तो सोफ़े का हालत आप लोग देख सकते हैं, इस तरह से ही होता है हर रात में एंजल का जो सारा काम है यहाँ पर ही चलता है, तो इसकी वजह से लिविंग रूम का जो एरिया है वो काफ़ी मेस हो जाता है। और यहाँ पर मैं लैपटॉप, नोटबुक, पेन सब कुछ यहाँ पे पड़ा था तो वो सब निकाल रही हूँ। इसके साथ ही मेरा जो आजकल टाइम है वो चला जाता है, तो बहुत ज़्यादा कम टाइम होता है कि मैं अपना जो ब्लॉग है वो बना पाऊँ। फिर भी थोड़ा बहुत टाइम निकाल के मैं ये घर का सारा काम करती हूँ, आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छा अच्छा वीडियो बनाती हूँ। तो ये सोफ़े के कवर को अच्छे से मैं निकाल के अच्छे से सजा रही हूँ और उसके बाद मैं करूँगी घर को झाड़ू। और आज मेरा बिल्कुल भी डीप क्लीनिंग नहीं है, तो वीक में एक ही बार डीप क्लीनिंग होता है और ठीक नहीं रहता है, जब मुझे गंदा लगे तब मैं डीप क्लीनिंग कर देती हूँ। आज सिर्फ जो फ्लोर का मॉपिंग है और साथ ही साथ जो डस्टिंग है ये सब ही रहेगा। तो यहाँ पर झाड़ू कर रही हूँ और झाड़ू करने के बाद मैं पोछा लगाऊंगी। तो लिविंग एरिया ख़त्म होने के बाद अभी आते हैं डाइनिंग एरिया पर। डाइनिंग एरिया में बिल्कुल भी यूज़ नहीं करती हूँ ये डाइनिंग टेबल पर, बट यहाँ पे बहुत सारा स्टफ जो है मैं रख देती हूँ, तो इसकी वजह से ये पूरा क्लटर बन जाता है। तो कभी-कभी मैं बिल्कुल साफ़ करके रखती हूँ, बट आजकल बहुत ज़्यादा साफ़ रखने के लिए ट्राई करती हूँ। आप लोग जिस देख सकते हैं बहुत कम चीज़ें था जो कि डाइनिंग टेबल के ऊपर था, तो इसलिए ये कपड़े के साथ मैं ये डाइनिंग टेबल को साफ़ कर रही हूँ। और डाइनिंग टेबल के ऊपर जो मैंने एक मैट बिछाती हूँ प्लास्टिक का, वो मैंने ऑलरेडी धो के सुखा दिया है, तो इसकी वजह से ये अब खाली खाली दिख रहा है। तो यहाँ पर मैं ज़्यादा कुछ चीज़ें नहीं रखती हूँ। एक कॉर्नफ्लेक्स का जार है और एक थोड़ी सी कांच की बोतल है और एक सॉल्ट की छोटे से मैंने जार रखा है और ये चॉकलेट कैंडी है जो कि मैंने वैलेंटाइन डे पर हस्बैंड के लिए बनाया था, उसको मैंने एज ए डेकोर पीस रखा है। तो इस तरह से ये जो छोटा सा डाइनिंग टेबल के ऊपर मेरा आ जाता है। तो यहाँ पर दो ही एक डाइनिंग टेबल का जो मैट है वो मैंने पकाया है और जो डाइनिंग टेबल का मैट आता है वो मैंने डाला है और बस इतना ही छोटा सा मेरा ये डाइनिंग टेबल है। अभी ये सारा काम ख़त्म होने के बाद अभी आती है मॉपिंग की बारी। मॉपिंग आजकल मेरे लिए बहुत ज़्यादा टफ है क्योंकि आजकल मैंने डिसाइड किया है कि मैं बैठ बैठ के अपना जो मॉपिंग का काम करूँगी। वैसे तो मेरे घर में दो दो जो भी मॉपिंग करने के लिए स्टिक है, बट उससे घर इतना ज़्यादा क्लीन नहीं होता है। और अंजल जिस तरह से घर को गंदा करती है, अगर आप बैठ के पोछा लगाते हो तो घर जो है बहुत अच्छे से साफ़ हो जाता है।
और एक चीज़ मैंने नोटिस किया है कि अगर आप इस तरह से बैठ के पोछा करते हो घर को तो बहुत अच्छा है कि आपका एक्सरसाइज होता है और बॉडी की जो वेट है बहुत ज़्यादा हल्का लगता है। मुझे तो इस तरह से फील होता है। अगर आपको भी फील होता है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना। और घर जो है बहुत अच्छे से साफ़ हो जाता है क्योंकि आप अगर जो खड़े होके जो पोछा लगाते हो तो उसके साथ इतना ज़्यादा सफाई नहीं होता है और कुछ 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 चीज़ें जो है अच्छे से लग जाता है तो फ्लोर में अच्छे से साफ़ नहीं हो पाता है। बट ये जो अगर आप बैठ के पोछा लगाते हो तो बहुत अच्छे से साफ़ हो जाता है। तो यहाँ पर मेरी सारी पोछा जो है कंप्लीट हो चुकी है, ऑलरेडी मॉपिंग मेरी ख़त्म हो चुकी है। मैंने सिंक एरिया को भी साफ़ कर दिया है, जो भी मैंने हमारा जो कॉमन सिंक एरिया है उसको भी साफ़ कर दिया है। और यहाँ पर अभी आ गई हूँ लॉन्ड्री का रूटीन फॉलो करने के लिए। ये जो लॉन्ड्री का रूटीन है मैं अल्टरनेटिव डे पर अपना जो रूटीन है वो फॉलो करती हूँ। आज का रूटीन था कि हस्बैंड के सारे जो ऑफिस के कपड़े हैं उसको मैं वॉशिंग मशीन में डालूँ। तो एक एक करके हम लोगों का जो सारा कपड़े रहता है मैं इंडिविजुअली साफ़ करती हूँ। जैसे कि अंजल का अलग से साफ़ करती हूँ, मेरा अलग से साफ़ करती हूँ और हस्बैंड का अलग से साफ़ करती हूँ। किसी भी कपड़े किसी के अंदर नहीं जाता है तो कलर भी अच्छे से फेडेड नहीं होता है और कपड़ा भी अच्छे से साफ़ हो जाता है। तो यहाँ पर ये लॉन्ड्री रूटीन को फॉलो करने के बाद मैं मशीन को चालू कर दूँगी और फिर मैं मेरा जो गर्म पानी है वो पीऊँगी। तो मशीन में कपड़े डालने के बाद यहाँ पर आ गई हूँ किचन में और आप देख सकते हैं किचन बिल्कुल भी साफ़ सुथरा है। रात को ही मैंने क्लीन करके सोई थी। तो मॉर्निंग में कुछ किचन का काम बिल्कुल भी नहीं होता है, जो भी ब्रेकफास्ट वगैरह बनाना होता है वही बनाना होता है। और आज का जो रूटीन था थोड़ा सा डिफरेंट था क्योंकि हस्बैंड घर पे ही बैठ के काम कर रहे थे, तो इतना ज़्यादा मेरा हेक्टिक मॉर्निंग नहीं था। तो बहुत आसानी से मैं आप लोगों के साथ ये morning routine मेरा आज शेयर कर रही हूँ। और यहाँ पर जो मैंने शेयर बहुत दिनों के पहले शेयर किया था कि गर्म पानी में मैं एप्पल साइडर विनेगर आजकल पी रही हूँ। तो बहुत सारा मुझे क्वेश्चन आ रहा था कि एप्पल साइडर विनेगर लेने से क्या होता है और इसके जो एप्पल साइडर विनेगर है क्या वो बॉडी को हार्म देते हैं। तो इस तरह से बहुत सारा क्वेश्चन आ रहा था। तो मैंने बहुत सारा रिसर्च करने के बाद दिखाया कि एप्पल साइडर विनेगर जो है वेट लॉस के लिए बहुत ज़्यादा काम करता है। तो अभी जस्ट 2 वीक्स हुआ मैं पी रही हूँ। अगर ये मेरे ऊपर फ़ायदा बन रहा है तो मैं आपके लिए पक्का ये इसका जो रिव्यू है वो शेयर करूँगी। और साथ ही साथ मैं और एक तरीका भी आजकल फॉलो कर रही हूँ, वो तरीका आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। बट अभी तक मैं 2 वीक्स से पी रही हूँ तो मुझे इतना ज़्यादा कुछ चेंजेस नहीं लगा है। सिर्फ एक चीज़ मैं नोटिस किया है कि मैं जो भी खाती हूँ वो अच्छे से डाइजेस्ट हो जाता है, तो मुझे थोड़ा सा हैवी नहीं फील होता है। पता नहीं <laughs> वेट क्या क्या होगा, बट ये एक्टिवनेस मेरे अंदर आ गई है। तो यहाँ पर सारे फिशेस को जो है अच्छे से खाना डाल दिया है, उनको भी खाना देना ज़रूरी होता है सुबह सुबह। और बीच में एंजल को भी देखने के लिए चली गई थी क्योंकि वो भी दूध कभी-कभी पीते पीते गिरा देती है, तो इसकी वजह से उसको फिर से बोतल में हाथ में देना ज़रूरी होता है। तो यहाँ पर 15 to 20 minutes के लिए यहाँ पे बैठ के ये पानी को पीऊँगी। और साथ ही साथ ये जो मोबाइल मेरे हाथों में आप देख रहे हो, ये मेरा youtube का सारा जो काम है इस मोबाइल में मैं करती हूँ। तो आपका सारा जितना भी कमेंट होता है रात भर जितना भी मैं रिसीव करती हूँ वो सारा कमेंट का रिप्लाई देती हूँ। अभी जो टाइम हो रही है वो 9:20 हो रही है, तो ज़्यादा टाइम हो गई है क्योंकि <laughs> वीडियो के साथ साथ मेरा सारा रूटीन दिखाना बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं होता है और कैमरा के साथ काम करना बहुत ज़्यादा मुश्किल है, तो इसकी वजह से थोड़ा सा टाइम टेकिंग हो गया है। और अभी मैं ये सारा काम ख़त्म करने के बाद, मीन्स पानी पीने के बाद मैं नहाने के लिए जाऊंगी। तो अभी यहाँ पर नहाने के बाद आ गए हैं पूजा की बारी। तो पूजा में हमेशा क्या होता है, वीकडेज़ में बहुत जल्दी जल्दी में करना पड़ता है क्योंकि सारा जो रूटीन मेरा रहता है, मेरा खुद का जो रूटीन होता है वो लंच बॉक्स के बाद ही होता है। मीन्स हस्बैंड जब ऑफिस चले जाते हैं उसके बाद ही मैं अपना रूटीन को फॉलो कर पाती हूँ। और आज जैसे कि हस्बैंड घर पे हैं तो बहुत आराम से मैं पूजा करती हूँ और थोड़ा सा मन लगा के पूजा कर रही हूँ ताकि थोड़ा सा मुझे शांति मिले। और मैं पूजा को बहुत ज़्यादा प्यार करती हूँ, बचपन से आज तक मैं हमेशा पूजा करती हूँ, तो बहुत सारा प्रेयर्स भी मुझे आता है। बट यहाँ पर मैंने शो नहीं करना चाहती हूँ। अगर आप मेरा पूजा का रूटीन देखना चाहते हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना। मैं आप लोगों के लिए ये पूजा का जो रूटीन है वो आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो यहाँ पर पूजा चल रहा है, जो भी नॉर्मली पूजा होता है मैं वो करती हूँ। इस तरह से नहीं कि बहुत ज़्यादा कुछ पूजा में आता है मैं वो करती हूँ। बट अभी बहुत सारे व्यूअर्स ने भी रिक्वेस्ट कर रहे थे कि ये मंदिर का टूर कराने के लिए, बट आप लोग देख सकते हैं मंदिर मेरा थोड़ा सा इनकम्प्लीट है। जैसे कि ये जो राउंड राउंड आपको दिख रहा है, ये दो शीशा आएगा ग्लास की, हम लोगों ने कुछ डेकोरेटिव ग्लास यहाँ पर लगाएंगे और ऊपर का जो मंदिर में आता है ब्रास का वो कलर्स यहाँ पर लगेगा। तो मंदिर थोड़ा सा अधूरा है, कंप्लीट हो जाने के बाद मैं पक्का उसका टूर आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। तो पूजा करने के बाद मैं जाऊँगी ब्रेकफास्ट बनाने के लिए। ब्रेकफास्ट ऑलमोस्ट हो गई है 9:30, तो ब्रेकफास्ट 15 मिनट्स के अंदर मैं तैयार कर लूँगी। उसके बाद एंजल को उठाऊँगी और साथ ही साथ एंजल का रूटीन उस टाइम पे स्टार्ट होगा। तो यहाँ पर पूजा वगैरह ख़त्म होने के बाद अभी आती है ब्रेकफास्ट की बारी। ब्रेकफास्ट आज थोड़ा सा लाइट ही बनाऊंगी क्योंकि ऑलमोस्ट 10 o'clock हो गई है, तो खाते खाते 10:30 भी हो सकता है, तो इसकी वजह से थोड़ा लाइट में आज मैं बनाने वाली हूँ पोहा। पोहा हम लोगों को बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। मैं आज मटर वाला पोहा बनाऊँगी, जो कि मैं अगर मुझे आप डेली वो पोहा देते हैं तो मैं बहुत अच्छे से खा लेती हूँ। मुझे पोहा बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, हस्बैंड को भी बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। तो साथ ही साथ अंजल का ब्रेकफास्ट में है आज सूजी का खीर, यानी जो रावा आता है उसको मैं खीर बनाऊंगी। तो बहुत सारे व्यूअर्स ने मुझे रिक्वेस्ट कर रहे थे कि मैं अंजल का किस तरह से खीर जो है बनाती हूँ या ब्रेकफास्ट बनाती हूँ, तो ये रेसिपी आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। पोहा का रेसिपी मैंने ऑलरेडी आप लोगों के साथ शेयर किया दिया है, और अगर चाहे तो मैं लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो यहाँ पर सूजी खीर बनाने के लिए मैंने यहाँ पर थोड़ा सा घी लिया है और जितना मैंने सूजी लिया है उसका हाफ मैंने घी लिया है। आप चाहे तो सेम क्वांटिटी का भी घी ले सकते हैं। घी डालने से बहुत ज़्यादा अच्छा इसका टेस्ट आता है। जितना आप घी यूज़ करेंगे उसका जो टेस्ट है बहुत ज़्यादा होगा। और यहाँ पर दूसरे साइड मैंने ऑयल लिया है, ये मस्टर्ड ऑयल मैं यूज़ कर रही हूँ। और साथ ही साथ मैं सूजी को जो है थोड़ा सा लाइट ब्राउन होने तक फ्राई करूँगी। तो यहाँ पर अच्छे से मैं फ्राई करने के बाद इसमें पानी डाल दूँगी। और अभी मैं पोहा बना रही हूँ, साथ ही साथ थोड़ा सा मैं स्लो आपको दिखा रही हूँ। तो पानी आपको डालना है। पानी डालते ही ये जो रावा है वो अच्छे से गाढ़ा हो जाता है। जब ये गाढ़ा थोड़ा सा हो जाए तो आप इसमें मिल्क डाल देना है और आपके बच्चे जितना मीठा खाते हैं उसी हिसाब से चीनी डाल देना है। मैं यहाँ पर बूरा का आजकल यूज़ कर रही हूँ, जो कि पतंजलि का बूरा आता है, वो बच्चे के लिए बहुत सही रहता है, वो ऑर्गेनिक रहता है। तो इसकी वजह से नॉर्मल जो वाइट शुगर है मैं वो नहीं यूज़ करती हूँ एंजल को देने के लिए, मैं हमेशा बूरा को देती हूँ और बूरा का रिजल्ट मैं भी काफ़ी नोटिस किया है, बहुत अच्छा रहा है। तो यहाँ पर दूध भी डाल दिया है। तो अच्छे से इसको अभी मिक्स करना है आपको। ये जितना कुक करेंगे उतना ही ये सॉफ्ट बनता है और बहुत ज़्यादा क्वांटिटी का हो जाता है। तो आपको देख के यहाँ पर बनाना है। और यहाँ पर मैं इलायची पाउडर बिल्कुल भी नहीं डालती हूँ, क्योंकि इलायची पाउडर में क्या होता है एक एक दाना रह जाता है जो अंजल बिल्कुल भी नहीं खा पाती है। तो इसकी वजह से यहाँ पर एक इलायची को तोड़कर मैं यहाँ पर डाल रही हूँ सिर्फ फ्लेवर के लिए। तो ये ऑलमोस्ट 5 to 10 minutes के अंदर हो जाता है। मैं 10 मिनट्स तो नहीं कुक करती हूँ, 5 to 7 minutes he cook करती हूँ, ताकि अच्छे से एक खीर का कंसिस्टेंसी में आ जाए। उसके बाद मैं अंजल को खिलाऊँगी।
और देखा आपने, ये ब्रेकफास्ट हो गई है और अंजल उठने के बाद ये बेड को भी मैंने क्लीन कर लिया है। तो उस दिन एक्चुअली फ्राइडे था, तो हम लोग यहाँ पर जा रहे हैं फ़िश लाने के लिए। और फ़िश हम लोग कहाँ पे लेते हैं तो मैंने एक ब्लॉग में आप लोग के साथ शेयर किया था, संडे वाला ब्लॉग में, तो आप चाहे तो चेक कर सकते हैं। तो अभी हम लोग जा रहे हैं और अंजल का खुशी आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। जब भी वो बाहर जाती है बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है। तो ये था मेरा आज का morning routine. I hope ये morning routine आपको बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। अगर अच्छा लगे तो सबसे पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। इस तरह से और भी अच्छे अच्छे ब्लॉग्स और रिव्यू वाला वीडियो देखने के लिए और बेबी रिलेटेड वीडियो देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सो मैं मिलती हूँ और एक नया वीडियो के साथ। अभी के लिए बाय बाय, स्टे हैप्पी।